हई चब बास काम में या पर कर लों कर रहां वर में देखे 4x को में लिख सकता हूं क्या 4 या चलो यही पर कर लेते कोई बात 16 इसको मैं क्या लिख सकता हूं 4 x 4 2x ठीक है यह क्यों लिका इस ताऊंके अगर किसी चीज़ की power 2 power हो तो इसका मतलब क्या है यह इस तरह अब इसको लिख सकते है तो यह पर पी अमने लिखने है 2 यह 4 power x similarly यह पर देख लिए का इसको मैं क्या लिख सकता है 2 power x इन्टू दोग पावर एक्स प्लस वन यह चीज़ अच्छा जे 16 फॉर का मतलब क्या होता है फॉर का स्क्वेर यह भी 16 अच्छा यहां पर देख लिए यहां पर टू है टू एक्स तो इसको भी में टू एक्स में चेंज करना है तो मैं क्या करूंगा इसको टू इंटू टू एक्स यह वाले फॉर इसको मल्टिप्लाइ कर यह आजाएगा 32 इंटू टू देख पावर एक्स टू देख पावर एक्स प्लस वन 16 इंटू 16 256 ठीक है ना इसको क्या लिख सकता हो दो ज़र बेर दो दो की ताकत दो कुल की ताकत एक्स यह 32 इंटू टू देख पावर एक्स प्लस वन ठीक है अच्छा जी अब 255 इसकी जो पावर एक्स को हम एक्स्चेंज कर सेंगी है इसको मैंने या पर लिखा इसको या पर लिखा 32 टू की पावर एक्स प्लस वन यह चासे इसको देदे एक्वेशन नमर वन अब देखे इसको मैंने क्यू इस तरह कर वड किया क्या क्यूंके यहां पर देखें दोनों एक जैसे हैं अब इसको हम क्या करेंगे इसको फर्स करेंगे लेट टूरेस पावर एक्स किसके बरापर है वाई के बरापर है ठीक है ना तो एक्वेशन वन बिकम्स एक्वेशन वन बिकम्स यह देखे यह क्या बनाएं टू फिटेषक्स यहापर देखें टू एक्स है तो क्या एगा यहापर य अब चूंकि इसके उपर क्या है स्क्राइब polar तो सब्सक्राइब aha और तर संद्सक्राइब यह लेख सकते हैं तर्ड टडी टू वाई प्लस वन यह चीज़ अब इसके बाद बिल्कुल इसको आप क्या करेंगे पर्फेक्ट स्क्वेर ही इसको हम चेंज कर सकते हैं बहुत आसान है क्यों इसके सोला है यह 256 है कि अब हमर पास क्या है ठीक नहीं यानि इसको अपलिक सकत है क्या सिक्स्टीन इन्टू हाँ ठीक है ना खुब मालम मुशन यह चीज़ तो यहां पर अगर आप इसको देख लेगर वाई अगर भी हो तो वाई चलो इसको मैं आप अपर करता हूं यह यह चीज़ तो क्या बना टू फिफ्टी सिक्स वाई स्क्वेर किसके बराबर सिक 16y whole square यह चीज़ ठीक है इसके जगह में लेख सकता हूं क्या 16y whole square अच्छा जी अब यह जो वन है यहा पर one boug को क्या लेख सकते हैं ठीक है न एकी बात है क्यूंकि आप एक का x2 1 इy आता है ना बढ़त देखें इसको अमने चेंच करना है फार्मले के म्ताविग जो फर्मॉला हमारे पास है कुछ से फर्मॉला यह वोला फारुंड एक ही दो कि जम्मादोई भी यह मन्फी दो भी जो कई जो भी हो यह कि इसको हमने इस फर्म में चेंज करना है जो देख पहले रख़्म कमरभा जम्मादRR रिकम का मुर्बा यहां पर इसकी चाहिए दो जरब पहली रिकम जरबे और इनको अगर आप जरब देदे दोबारे यहीं चीज़ आनी चाहिए बलकि आता है ठीक है तो अब यह क्या होगा यह इस फॉर्मेट में आगया अब जब इसको अमने इस फॉर्मेंट में चेंज किय आपर ए मन्फी बी कुल का पुरबह और यह पिर है इसका मतला भी दो फेक्टर बन गए यह दूसरा यह ठीक है यह उसी तरह आप इसको स्कूरे लिख ले तो यह पर क्या गया हमार पस इसको में क्या लिख सकता हो सोलब आई यह पर चुक्क मैनस है तो यह माइनस दूसरी ऐक हम यह हुआ स्कूर एज़ ठीक है ना समझ गया अच्चा यह पॉर्शन नमारे लिख कम नहीं है तो अब क्या करेंगा स्कूर रूट लेंगे ठीक है ना तो स्कूर रूट लिया एज़स 16y-1 whole square 0 यहाँ पर plus minus नहीं लिखेंगे अगर कोई और रकम हो दी तो लिख लेते 16y-1 बराबर है 0 तो क्या आगिया हम अर पास 16y 1 यहाँ पर minus और इस रफ जाकर 0 कि जमा होगा तो क्या है का जॉप 1 अच्छा जी अब इसके बाद y यह 16 यहाँ पर multiply और उस तरफ जाकर क्या होगा divide होगा divide यह चिस दूसरी बात यहाँ पर हमारे पास again y किसके बराबर है y को मने क्या लेट के था 5 रेस पावर नहीं क्या था 2 है ना 2x तो इसके जगह में लिख सकता हूं क्या 2 रेस तुदी पावर x ठीक है ना अच्छा 16 को हम भी क्या लिख सकते हैं यह 16 को ज़रा अब देख ले 16 को दुबार यहाँ पर देखे ज़रा फॉर्क में 16 को लिख सकते हैं 2 इंटू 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 2 इंटू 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 यह यह क्या बना है यह पर फ्लस उठे़ ऑपर जाकर क्या होगा ठीक है रह्म को अगर आप नीचे से उपर ले जातोे ही उठे़ उसका पावर को साइन होजाता है तो यह बराबर का सायन यहां पर बेस आपस میں बराबरे तो इसका मतलब ग्या है इसका मतलब है यह और यह आपस में बराबर इस ओली पॉसिबल तो यह दोनों आपस में बराबर है कि यह दोनों बराबर इसका मतलब यह बराबर है तो हर सेट हमारा क्या गया है हर सेट बराबर है सुलूशन सेट बराबर है यह एचा साथ आंसर हमारा ठीक है ना